क्या आप जल्दी और आसानी से नागरिक्ता पाने का सपना देख रहे हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है. यहाँ हम आपको ऐसे देशों के बारे में बताएंगे, जहाँ आप बिना भारी खर्च के नागरिक्ता प्राप्त कर सकते हैं, और वो भी कम समय में. अगर आप सोच रहे हैं कि बिना लाखों खर्च किये, सिटिजन्शिप कैसे प्राप्त की जा सकती है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें. इस वीडियो में न केवल जल्दी नागरिक्ता के बारे में जानकारी मिलेगी, बल्कि आपको मिलेगी स्थिर्ता, सुरक्षा और आर्थिक स्वतंत्रता के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत का अवसर. तो आईए, आपको लेकर चलते हैं एक ऐसे देश में, जो अपनी सम्रिद्ध संस्कृती, एतिहासिक धरोहर और खूबसूरत प्राकृतिक नजारों के लिए जाना जाता है. सर्बिया, यूरोप के दक्षन पूर्व में स्थित एक ऐसा देश है, जो न केवल अपनी सुन्दर्ता से आपका दिल जीत लेगा, बलकि यहां की नागरिक्ता पाने की प्रक्रिया भी आसान और प्रभावी है. सर्बिया एक ऐसा देश है, जो हर किसी को आकरशित करता है. इसकी राजधानी बेलग्रेड केवल एक शहर नहीं है, बलकि यूरोप के सबसे पुराने और सांस्कृतिक रूप से सम्रिद्ध शहरों में से एक है. सर्बिया का प्राकृतिक सौंदर्य भी अद्वितिय है, यहां की पहाडियाओं, नदियाओं और जंगल आपको एक अलग ही दुनिया का अनुभव कराएंगे. सर्बिया में नागरिक्ता पाने के लिए सबसे पहले आपको एक अस्थाई रेजिदेंसी वीजा की आवश्यक्ता होगी. यह वीजा आप विभिन आधारों पर प्राप्त कर सकते हैं, जैसे की रोजगार, पढ़ाई, शोध कार्य या एक स्टार्ट अप शुरू करना. सर्बिया के आर्थिक क्षेत्र में निवेश करना भी एक विकल्प है, जो ग्रीस, स्पेन और साइप्रस जैसे यूरोपिय देशों के निवेश रास्तों से मिलता जुलता है. यह न केवल आपको सर्बिया में रहने का अधिकार देगा, बलकि आपके निवेश को भी सुरक्षित बनाएगा. एक बार जब आपके पास अस्थाई रेजिडेंसी वीजा हो जाता है, तो आपको सर्बिया में लगातार तीन साल तक रहना होगा. यह तीन साल का समय केवल समय बिताने के लिए नहीं है. यह वो वक्त है जब आप सर्बिया की संस्कृती, परंपराओं और लोगों के साथ गहरे संबंध बना सकते हैं. यहां के लोग बेहद मित्रवत और स्वागत शील हैं, और आपको यहां जल्दी ही घर जैसा महसूस होने लगेगा. सर्बिया की भाषा, सर्बियन को सीखना भी इस दौरान आपको मदद करेगा. भले ही इंग्लिश यहां व्यापक रूप से बोली जाती है, लेकिन सर्बियन भाषा का ज्यान आपको स्थानिये जीवन में घुलने मिलने में और भी सहायता करेगा. तीन साल के निवास के बाद आप स्थाई निवास के लिए आवेदन कर सकते हैं, जो सर्बिया की नागरिकता पाने का अगला महत्वपूर्ण कदम है. स्थाई निवास मिलने के बाद आपको एक शपत पत्र जमा करना होगा, जिसमें आप सर्बिया को अपना देश मानने की पुष्टी करेंगे. यह शपत पत्र सर्बिया के प्रती आपकी निष्ठा और प्रतिबधता को दर्शाता है. सर्बिया का पासपोर्ट आपको यूरोप और दुनिया के कई हिस्सों में वीजा मुक्त यात्रा की सुविधा देता है वर्तमान में सर्बियन पासपोर्ट के साथ आप 138 से अधिक देशों में वीजा मुक्त या वीजा ओन अराइवल यात्रा कर सकते हैं यह उन लोगों के लिए एक बड़ा लाब है जो अकसर यात्रा करते हैं या व्यापार के सिलसिले में विभिन्न देशों में जाना चाहते हैं इसके अलावा सर्बिया का पासपोर्ट यूरोपिये देशों के साथ मजबूत संबंध बनाने में भी मदद करता है जिससे आपके व्यापारिक और व्यक्तिगत जीवन में कई नए अवसर खुलते हैं सर्बिया में नागरिक्ता प्राप्त करने के बाद आप यहां की उच्च जीवनशैली का आनंद ले सकते हैं सर्बिया में रहने का खर्च अपेक्षाकृत कम है जिससे यह देश उन लोगों के लिए आदर्श है जो अपनी जीवनशैली को संतुलित और किफायती रखना चाहते हैं यहां की स्वास्थे सेवाएं उच्च गुणवत्ता की है और शिक्षा प्रणाली भी बहुत ही उननत है सर्बिया के विश्व विद्यालयों में शिक्षा प्राप्त करने के बाद आपके बच्चों के लिए यूरोप और अन्य देशों में उच्च शिक्षा के अवसर खुल जाते हैं सर्बिया व्यापार के लिए एक आकरशक स्थान है जो विश्व के कई बड़े निर्यात बाजारों से जुड़ा हुआ है जैसे की यूरोपिय संग, रूस और टर्की सर्बिया में खनिज संसाधनों की भी भरपूर मात्रा है जिसमें तांबा, लिगनाइट और अन्य खनिज शामिल है इसके अलावा सर्बिया क्रिशे उत्पादों के उत्पादन में अग्रणी है विशेश रूप से मकई और रास्पबेरी के उत्पादन में सर्बिया का खाद्य प्रसंसकरण उद्द्योग भी बहुत मजबूत है जो देश के कुल प्रसंसकरण उद्द्योग का लगभग एक तिहाई हिस्सा बनाता है अगर आप व्यापार के लिए नए बाजार की तलाश में हैं तो सर्बिया के सम्रिद्ध संसाधनों और क्रिशि उत्पादों के साथ व्यापार के अवसर आप के लिए लाभकारी हो सकते हैं सर्बिया में विदेशी निवेशकों के लिए कई प्रोटसाहन योजनाए हैं जिनमें करचूट और निवेश पर रिटर्न बढ़ाने के उपाए शामिल हैं और द्योगिक शेत्रों में निवेश करने पर आपको 50,000 डॉलर तक की करचूट मिल सकती है छोटे और मध्यम व्यवसायों के लिए सरकारी सहायता कार्यक्रमों में प्रशिक्षन, परामर्ष और वित्तिय सहायता शामिल होती है जो आपको 10,000 डॉलर से 20,000 डॉलर तक की राशिप्रदान कर सकती है अगर आपको अभी तक यह वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करें इससे हमें और अच्छे कंटेंट बनाने का मोटिवेशन मिलता है अब बारी आती है एक और अद्भुद देश की जिसे लोग इसकी सम्रिध संस्कृती, आराम दायक जीवनशैली और अद्वितिये प्राकृतिक सुन्दरता के लिए जानते हैं जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इक्वाडोर की इक्वाडोर, दक्षन अमेरिका के पश्चिमी तट पर स्थित एक अद्वितिये देश है जहां की विविधता और प्राकृतिक सौन्दर्य किसी को भी आकर्शित कर सकते हैं यह देश उत्तर में कोलंबिया और दक्षन में पेरू से घिरा हुआ है और इसकी खूबसूरत तटरेखा प्रशान्त महसागर से लगती है यदि आप इक्वाडोर की सिटिजनशिप प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक रेजिदेंसी वीजा की आवश्रक्ता होगी अच्छी खबर यह है कि इस वीजा को प्राप्त करना एक सीधी और सरल प्रक्रिया है एक बार वीजा प्राप्त करने के बाद आपको तीन साल तक इक्वाडोर में निवास करना होगा और फिर आप citizenship के लिए आवेदन कर सकते हैं एकवाडोर का पासपोर्ट आपको 113 से अधिक देशों में बिना वीजा के यात्रा करने की सुविधा प्रदान करता है एक विशेश बात यह है कि यदि आपके परिवार का कोई सदस्य एकवाडोर में जन्म लेता है तो यह आप के लिए citizenship प्राप्त करने का एक तेज और प्रभावी तरीका हो सकता है एकवाडोर की जीवन शैली बहुत ही आराम दायक है और यहां की जीवन की लागत अपेक्षाकृत सस्ती है स्वास्थ्य सेवाएं भी उच्च स्तरीये हैं जिससे यह देश जीवन के लिए एक आदर्श स्थान बन जाता है एकवाडोर किसानों और निवेशकों को विशेश प्रोतसाहन प्रदान करता है विशेश कर क्रिश्य और परेटन क्षेत्रों में यहाँ पर भूमी खरीदने पर भी सुविधाएं मिलती है एकवाडोर का व्यापारिक माहौल भी बहुत सकारात्मक है जहाँ पर आप परेटन, क्रिश्य और होटल इंडस्ट्री में उतक्रिष्ट अवसर प्राप्त कर सकते हैं अगर आप एकवाडोर में व्यवसाय या स्टार्ट अप शुरू करने का सोच रहे हैं तो यह देश आप के लिए कई फायदे पेश करता है एकवाडोर में सरकार व्यापार और निवेश को प्रोथसाहित करने के लिए विभिन प्रोत्साहन और अनुदान प्रदान करती है। स्टार्टेब्स के लिए सरकारी कार्यक्रमों में व्यापक प्रशिक्षण, विशेशग्य परामर्ष और व्यापार सलाह शामिल होती है। कई कार्यक्रम पांच हजार डॉलर से दस हजार डॉलर तक की वित्तिय सहायता भी प्रदान करते हैं। एक्वाडोर रिटायर्ड व्यक्तियों के लिए एक शांदार विकल्प हो सकता है, क्योंकि यहां का जीवनस्तर सस्ता है और स्वास्थय सेवाएं उत्कृष्ठ हैं। युवा परिवारों के लिए भी एक्वाडोर में शिक्षा, सांस्कृतिक गतिविधियां और एक सुखद जीवनशैली की भरपूर संभावनाएं हैं। यहां की सुन्दर प्रकृती और आरामदायक जीवनशैली परिवारों के लिए आदर्श बनाते हैं। अगर आप तेजी से और बिनाभारी निवेश के सिटिजन्शिप प्राप्त करना चाहते हैं, तो इक्वाडोर और सर्बिया आप के लिए बहतरीन विकल्ब हैं। इन देशों में सिटिजन्शिप प्राप्त करने की प्रक्रिया अपेक्षा कृत सरल है। और आप अपनी नई पहचान के साथ एक नए देश की सांस्कृतिक और प्राकृतिक सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं। अगर आप ऐसे देशों के बारे में जानना चाहते हैं जो आपको वहाँ बसने के लिए पैसे भी देते हैं तो हमारा हाल ही में जारी किया गया वीडियो जरूर देखें। जो अभी आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है उस पर क्लिक करके वीडियो को देखें। यदि आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए तो क्रिपया लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे अगले अपडेट्स भी देख सकें।